हेलो दोस्तों, welcome technicalisrar YouTube channel. दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर हैं, यूट्यूब पे ग्रो होना चाहते हैं, कम समय में अपनी पहचान बनाना चाहते हैं, बहुत सारा पैसा कमाना चाहते हैं, वो भी यूट्यूब से। सच बताऊं तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी मेहनत करनी होती है और सही डायरेक्शन में काम करना होता है। उसके बाद आपकी यहाँ पे फेस वैल्यू तो बनेगी, लोग बाग आपको जानेंगे तो ही, साथ में आपको बहुत सारा पैसा भी मिलेंगे। आपने बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर देखे होंगे कि उनके पास पहले कुछ नहीं था, जब से वो यूट्यूब पे आए हैं उनकी लाइफ, उनके सब कुछ, उनका इस लाइफ स्टाइल चेंज हो चुका है। ये किस रीजन से हुआ? क्योंकि उन्होंने मेहनत करी है, मेहनत के बलबूते पे आगे आए हैं और अपनी पहचान बना के साथ में पैसा भी अच्छा खासा कमा रहे हैं। जब हम ऐसा इन्वायरमेंट यूट्यूब पे देखते हैं तो हमारा भी मन होता है कि हम यूट्यूब पे अपना चैनल बनाएंगे, ग्रो होगा तो हम भी इसी तरह के बनने की कोशिश करेंगे, बट कहीं ना कहीं हम मिस्टेक्स कर जाते हैं और हमारा चैनल ग्रो नहीं हो पाता। तो, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने YouTube चैनल को सही तरीके से और कम समय में ग्रो कर सकते हैं। पर दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूंगा EdrawMax के बारे में। ये वंडर शेयर की तरफ से आता है, एक बेहतरीन टूल इन्होंने बनाया है। पर्सनल लेवल पे ये मेरे को काफी पसंद आया। तो दोस्तों आप देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डायग्राम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ग्राफिक डिजाइन हो गया, स्टूडेंट के लिए भी, बिजनेस के लिए भी, मार्केटिंग के लिए भी, नेटवर्किंग के लिए भी, सभी तरह के डायग्राम आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। एक डायग्राम का एग्जाम्पल हम लेके चलने वाले हैं। आप देख सकते हो कि बिल्कुल ये ड्रैग एंड ड्रॉप है, यहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं, यहाँ से उठा सकते हैं, यहाँ पे लगा सकते हैं। ये बिल्कुल ड्रैग एंड ड्रॉप है और ये एमएस ऑफिस की तरह बिल्कुल काम कर सकता है, बिल्कुल एडवांस है, फुल कस्टमाइजेशन है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैं अगर इसको ईमेल लिखूंगा तो ये अपने हिसाब से आप इसको चेंजेस कर सकते हो, कलर चेंजेस भी आप कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसका कलर है और ये कलर यहाँ पे आप देख सकते हो, इसको भी हम चेंज कर सकते हैं। इसका कलर है, ये कस्टमाइजेशन है, ये पूरा का पूरा इसका कलर हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने हिसाब से फुल कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। तो कहने का मतलब everything is a customization here. इस टूल में आपको 280 प्लस डायग्राम मिल जाएंगे, 2000 प्लस आपको टेम्पलेट्स मिल जाएंगे इनबिल्ट, और साथ ही साथ यहाँ पे 50,000 से ज्यादा रेडी टू मूव सिंबल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। जो लुक एंड फील है वो बिल्कुल एमएस ऑफिस से भी ज्यादा बेस्ट है। और यहाँ पे अगर इसको कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आप चेंजेस वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। ये फॉन्ट वगैरह है, इसको चेंज कर सकते हैं, साइज को चेंज कर सकते हैं, कलर्स का चेंज कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आप इसको अलाइनमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करिए और अलाइनमेंट पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। आप चाहो तो आप अपनी खुद की इमेज सिंबल भी यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं और अपने इस डायग्राम को अच्छे से डिजाइन कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं और एक्सपोर्ट भी यहाँ पे कर सकते हैं। अलग-अलग टाइप का आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। तो कहने का मतलब है कि इस तरह से ये बिल्कुल यहाँ अलग तरह के आपको डायग्राम मिलने वाले हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाइए आप चेकआउट कीजिए और फटाफट से यहाँ पे आप ज्वाइन हो जाइए। अब दोस्तों बात करते हैं कि अपने YouTube चैनल को ग्रो कैसे किया जाए। ये एक बड़ी समस्या है क्योंकि जो बंदे काफी दिनों से काम कर रहे हैं, काम करते करते छह महीने हो गया, एक साल हो गया, यूट्यूब पे वीडियो भी काफी अच्छी अच्छी डाल रहे हैं, बट उनका चैनल ग्रो नहीं हो रहा है। सबसे पहले बंदा वो सबसे बेस्ट होता है जो अपने आप को एनालाइज करता है। वो देखता है कि मैं गलती कहां कर रहा हूं, जो यूट्यूबर अपनी गलती को ज़्यादा सुधारता है वो ही आगे चला जाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको एक एग्जाम्पल आपको देना चाहूँगा कि जब भी कोई बंदा यूट्यूब पे आता है वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी को देख के, किसी ना किसी से इंस्पायर होके यूट्यूब पे आता है और अपना YouTube channel ओपन कर लेता है, साथ में वीडियो भी डालने लगता है। बट उसको जब दो तीन महीने हो जाते हैं तब वो देखता है कि यार मेरा चैनल तो ग्रो नहीं हो रहा है, इन यूट्यूबर्स के चैनल ग्रो कैसे हुए हैं। सच बताऊं तो इसके पीछे कहीं ना कहीं मेहनत होती है, कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा एफर्ट होता है, एडवांस थिंकिंग होती है। अब दोस्तों हमारा चैनल ग्रो नहीं हो पाता, हम सोचते हैं हम कहाँ मिस्टेक कर रहे हैं, यार कहीं ना कहीं तो मैं मिस्टेक कर रहा हूँ जिसके जिससे कि हमारा YouTube channel grow नहीं हो पा रहा है। एक यहाँ पे एक बता, बात बताना चाहूँगा कि जब हम यूट्यूब पे आते हैं उस टाइम हमें अपने अंदर झांकना चाहिए, हमें अपने अंदर देखना चाहिए कि जो मैं इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ क्या वो और यूट्यूबर से अच्छी है, क्या वो और यूट्यूबर से हटके है, क्या वो और यूट्यूबर से यूनिक है। बहुत सारे यूट्यूबर मैंने देखे हैं, मैं हमेशा से चैनल चेक करता रहता हूं कि वो जो बड़ा यूट्यूबर वीडियो डाल देता है उसी को देख के सारे यूट्यूबर डालने लगते हैं। तो ऐसे में आप ग्रो कैसे होंगे? आप अपने चैनल पे वीडियोस डालिए, पूरे थंबनेल को चेंज करिए, कुछ एक्स्ट्रा वीडियो में बताइए। एक यूट्यूबर की जो वीडियो आपने देखी है उससे जो उसने कमी लगाई है वीडियो में, जो कम इंफॉर्मेशन दी है उसको और भी इंफॉर्मेशन अच्छी दीजिए जिससे कि आपके चैनल पे हो जाए। एक बात आपको यहाँ पे बताना चाहता हूं कि सचिन तेंदुलकर जी, आपको पता है कि क्रिकेट खेलते थे, उन्होंने बहुत सारे रन बनाए, ठीक है, पूरे वर्ल्ड में हर क्रिकेटर उसको उनको जानते हैं। अब जब वो काम कर रहे थे, खेल रहे थे, ठीक है, रन बना रहे थे, ऐसे में वीरेंद्र सहवाग आते हैं। वीरेंद्र सहवाग जब देखा कि यार ये तो सचिन तेंदुलकर की तरह खेलते हैं, फिर पता लगा कि सचिन तेंदुलकर की तरह खेलते हैं, बट यहाँ पे उनसे ज़्यादा वो चौके छक्के मारने में बिलीव करते हैं। कहने का मतलब है वो बड़ी फास्ट, बड़ी तेजी से रन बनाए थे। कोई भी क्रिकेट का मैच होता था वो हमेशा सोचते थे कि चौका छक्का उड़ा दूं हर बॉल पे। तो कहने का मतलब जब वो आए तो उनकी तारीफ होने लगी। कहने का मतलब कुछ ना कुछ यूनिक था सचिन तेंदुलकर में और वीरेंद्र सहवाग सहवाग में। उसके बाद एक क्रिकेटर और आता है जो कि आता है छक्के उड़ाता है। छक्के कौन उड़ाता है? वो उड़ाता है महेंद्र सिंह धोनी। उनकी कुछ अलग ही यूनिकनेस थी। कहने का मतलब है कि आप भी यूनिक बनिए। अब एक क्रिकेटर और आता है विराट कोहली जी। अब विराट कोहली को लोग बाग कहने लगे कि इनके अंदर जो टैलेंट है ना वो दो बैट्समैनों का है। कैसे? सचिन तेंदुलकर का भी है और यहाँ पे वीरेंद्र सहवाग भी है। ये चाहे तो यहाँ पे फास्ट भी खेल सकते हैं, ये चाहे तो रोक के भी खेल सकते हैं, ये चाहे तो क्लासिक बल्लेबाज भी है और ये चाहे तो कलात्मक बल्लेबाज भी है। कहने का मतलब है उन्होंने अपने आप को ऐसा बिल्ड किया जिसमें सचिन की भी झलक झलकती है और जिसमें वीरेंद्र सहवाग की भी झलकती है। तो यही कहने का मतलब है अगर आप एक यूट्यूबर हो, यूट्यूब पे आए हो, और जो आपसे पहले यूट्यूब पे आ चुके हैं उनके अंदर जो भी टैलेंट टैलेंट है वो तो आपको समझना ही समझना है, साथ में अपना भी कुछ यूनिक करना है। अगर आप ऐसा करोगे तो आपका YouTube चैनल जरूर से ग्रो होगा, हंड्रेड वन परसेंट ग्रो होगा। यहाँ पे मैं अपनी ही बात बता दूं कि हमारा YouTube चैनल भी एक अलग यूनिक सा है। ऐसा नहीं है हाँ हम किसी की कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। आपने देखा होगा कि अगर कहीं पे सॉल्यूशन नहीं मिलता तो technicalisrar पे जरूर वो सॉल्यूशन मिलता है। तो इसीलिए अपनी पहचान खुद को अलग बनानी पड़ती है। मैं चाहता तो सारे बंदों की कॉपी करता, मुझे पता है कि उनको भी मेरे को देखना है और मुझे अपना आपका कंटेंट भी देखना है। ये सब देख के ही अगर मैं वीडियो बनाऊंगा तभी मेरे को लोग बाग जानेंगे। ये ऐसी खास बात, ऐसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैंने आपको बताई है। अगर आप भी दूसरे के बंदे को एनालाइज करोगे, दूसरे के बंदे को सही से देखोगे, दूसरा बंदा क्या कर रहा है उसकी वीडियो मिस नहीं करोगे, क्या इंफॉर्मेशन उसने दी है उसको आप गैदरिंग करोगे और उसके बाद आप अपनी वीडियो बनाओगे तो आपकी वीडियो में चार चांद लगेंगे और और भी ज्यादा अच्छी इंफॉर्मेशन लगेगी। जब आपकी वीडियो पे कोई बंदा लैंड करता है, देखता है, तो उसके दिमाग में ये आने चाहिए कि इंफॉर्मेशन तो बंदा ये देता है और कंप्लीट देता है और सही तरह से देता है। तो इसी वजह से मैं ये बोलता हूं कि अपने आप को एक बिल्ड करिए, एक ब्रांड बिल्ड करिए, एक अच्छी तरह से इंफॉर्मेशन दीजिए, यूनिक कंटेंट लाइए, यूनिक बातें बताइए, आपका भी चैनल दौड़ेगा और आपको भी लोग बाग जानेगा। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर सीखने को मिला तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।